यह कहानी Ruskin bond की किताब ग्रैंडफादर्स प्राइवेट जू से ली गई है। यह हमें एक युवा कौवे के बारे में बताता है जिसे वर्णनकर्ता बचाता है। ठीक होने के बाद भी कौवा उनके साथ रहता है और उन्होंने उसका नाम सीजर रखा है। सीजर बहुत चतुर होने के साथ साथ बहुत शरारती भी निकला। पात्र कथावाचक, एक युवा लड़का जो एक कौवे को बचाता है। सीजर, एक युवा कौवा जिसे वर्णनकर्ता ने बचाया है। दादाजी, वर्णनकर्ता के दादाजी जिन्होंने कई जानवर पाल रखे थे। दादी, वर्णनकर्ता की दादी जो सीजर की गतिविधियों से तंग आ चुकी है। आंटी माबेल, वर्णनकर्ता की चाची जो पालतू जानवरों के साथ बहुत अच्छी नहीं है। कथावाचक एक कौवे को बचाता है। युवा कौवा अपने घोंसले से गिर गया था और सड़क पर घूम रहा था। इसके किसी वाहन से कुचले जाने या बिल्ली द्वारा पकड़े जाने का खतरा था। वर्णनकर्ता ने उसे उठाया और घर ले आया। इसकी हालत बहुत खराब थी और उन्हें इसके जीवित रहने की उम्मीद नहीं थी, लेकिन वर्णनकर्ता और उसके दादाजी ने इसमें मदद करने की पूरी कोशिश की। उन्होंने एक पेंसिल से उसकी चोंच को धीरे से खोलकर कुछ भोजन अंदर धकेलकर और फिर पेंसिल को हटाकर उसे निगलने दिया। उन्होंने इसे ब्रेक, दूध और वर्णनकर्ता की दादी की घर पर बनी बेर की शराब पिलाई। युवा कौवा जल्द ही ठीक हो गया। उन्होंने उसे उड़ने देने की पेशकश की, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया और इसके बजाय खुद को घर में ही रहने दिया। वर्णनकर्ता की दादी, उसकी चाची माबेल और यहाँ तक कि उसके दादाजी के कुछ पालतू जानवरों ने भी विरोध किया, लेकिन वे पक्षी से छुटकारा नहीं पा सके। उन्हें यकीन नहीं था कि वह पुरुष था, लेकिन उन्होंने उसका नाम सीजर रखा। जल्द ही सीजर उनके साथ भोजन के समय शामिल होने लगा। इसके अलावा खाने के लिए बगीचे में कीड़े भी ढूँढने लगा। वह खाने की मेज पर तब तक नाचता रहा जब तक उसे भोजन का एक छोटा कटोरा नहीं दे दिया गया। सीजर की शरारती गतिविधियाँ वह हमेशा बेचैन रहता था। वह माचिस की डिब्बी खाली करने के लिए मेज के पार कूद जाता था या दैनिक कागज फाड़ देता था या फूलों के गुलदस्ते गिरा देता था या कुत्तों में से किसी की पूंछ खींच लेता था। वर्णनकर्ता की दादी ने कहा कि कौआ उनका विनाश कर देगा और पूछा कि क्या वे उसे पिंजरे में नहीं रख सकते। उन्होंने सीजर को पिंजरे में रखने की कोशिश की, लेकिन वह इतने गुस्से से कांव कांव करता और खड़खड़ाता था कि उसे घर के आसपास भागने देना ही बेहतर था। उसने बरगद के पेड़ पर अन्य कौवों के साथ शामिल होने की कोई इच्छा नहीं दिखाई। वर्णनकर्ता के दादाजी ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वह एक जंगली कौवा था, एक प्रकार का कौवा। लेकिन वर्णनकर्ता को ऐसा लग रहा था कि सीजर इंसानों के साथ रहने का आदी हो गया था और वह अपनी तरह के लोगों के साथ घुलना मिलना नहीं चाहता था। यहाँ तक कि वह हेरोल्ड हॉर्नबिल से भी बहस करता था। समय के साथ सीजर ने फटी हुई, रुंधी हुई आवाज में बात करना सीख लिया।
वह घंटों खिड़की के बाहर बैठा रहता और हेलो कहता। जब वर्णनकर्ता स्कूल से घर आता था तो वह गेट की क्लिक को पहचान लेता था और नमस्ते कहते हुए दरवाजे पर आ जाता था। वर्णनकर्ता ने उसे अपनी बांह पर बैठना और अपना सिर उसके मुँह के पास धीरे से रखते हुए किस किस कहना भी सिखाया। आंटी माबेल से एक मुलाकात के दौरान सीजर उनकी बांह पर बैठ गया और कहा, किस किस। आंटी माबेल बहुत खुश हुई और चुंबन के लिए आगे झुक गईं, लेकिन उसके चश्मे पर सीजर का ध्यान गया और उसने अपनी चोंच से उसे उतार दिया। आंटी माबेल पालतू जानवरों के साथ कभी भी अच्छा व्यवहार नहीं करती थीं। वर्णनकर्ता की दादी ने जोर देकर कहा कि सीजर एक पालतू जानवर नहीं बल्कि एक कीट था। वह पड़ोसी घरों में जाता था और पेन, पेंसिल, हेयर रिबन, कंघी, चाबियाँ, शटलकॉक, टूथब्रश और नकली दांत चुराता था। उसे टूथब्रश बहुत पसंद थे और उसने वर्णनकर्ता के कमरे में अलमारी के ऊपर उनका एक संग्रह बना दिया। सीजर की गतिविधियों के कारण वर्णनकर्ता की दादी का रक्तचाप बढ़ गया। सीजर बनिया की दुकान में जाने वाले बच्चों की जासूसी करता था और अक्सर बाहर आते ही उनसे मिठाइयाँ छीन लेता था। उसने पड़ोसियों के कपड़ों की खूंटियाँ भी चुरा लीं और उन्हें वर्णनकर्ता की अलमारी के ऊपर छोड़ दिया। सीजर के अंतिम दिन यह सीजर की बागवानी गतिविधियाँ ही थीं जो अंततः आपदा का कारण बनी। वह एक पड़ोसी की फलियाँ खा रहा था जब उस पर एक छड़ी फेंकी गई जिससे उसका पैर टूट गया। वर्णनकर्ता बेचारे पक्षी को घर ले गया और अपने दादाजी के साथ उसके पैर को धोया और पट्टी बांधी, लेकिन यह सुधरेगा नहीं। सीजर अब न बात करता था, न खाता था और दिन ब दिन कमजोर होता गया। कभी-कभार घर में बनी शराब का एक घूंट ही उसे जीवित रखता था।
एक सुबह वर्णनकर्ता ने उसे सोफे पर मृत पाया। उनका मानना था कि गरीब सीजर की असामाजिक आदतों के कारण उसका शीघ्र अंत हुआ। उसने बगीचे में एक उथली कब्र खोदी और सीजर को उसके द्वारा एकत्र किए गए सभी टूथब्रश और कपड़े के खूंटियों के साथ वहीं दफना दिया। निष्कर्ष, यह कहानी एक कौवे के बारे में एक मजेदार कहानी है और वह
वर्णनकर्ता के परिवार के साथ कैसे रहता है। सीजर नामक कौवा चतुर लेकिन शरारती है, जो अंततः उसकी मृत्यु का कारण बनता है। हालाँकि कथावाचक के परिवार के साथ सीजर का समय हमें मनुष्यों और जानवरों के बीच के बंधन के बारे में सिखाता है और हमें कौवे जैसे पक्षियों की गहरी समझ देता है।